नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं अपना YouTube channel Jharkhand CSC में। मैं मंतोष कुमार हाजिर हूं नई वीडियो के साथ। दोस्तों आज मैं बात करूंगा digipay के नए वर्जन के बारे में, यानी कि 6.5 के बारे में। बेसिकली हमें इसमें क्या क्या नया देखने को मिल रहा है और और ये हमारे लिए कितने हद तक काम आ सकता है, मैं आपको वो बताऊंगा। तो सबसे पहला जो अपडेट है वो ये है कि इसके पहले वाले वर्जन में जब हम लॉगिन करते थे, लॉगिन करने के टाइम ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पे जब हम क्लिक करते थे कभी कभी उस टाइम फंस जाता था, लॉगिन नहीं होता था और हमारे बायोमेट्रिक मशीन में लाइट नहीं आती थी और हम लॉगिन नहीं कर पाते थे, हमें दोबारा से digipay को ओपन करना पड़ता था। वो वाली दिक्कत बिल्कुल हट गई है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं आने वाली। दूसरा जो मेजर अपडेट है वो ये है कि डिपॉजिट लाइव हो चुका है। हालांकि फ़िलहाल अभी इसमें तेईस ऐसे बैंक हैं जो नॉर्मली यूज नहीं होते हैं बहुत ज़्यादा। कुछ बड़े पब्लिक सेक्टर बैंक अगर इसमें आ जाएँ तो मज़ा आ जाएगा। बढ़ते हैं अगले अपडेट के विषय में। तो हमें यहाँ पे आईरीज वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यानी कि अब हम आईरीज की मदद से भी पैसे निकाल सकते हैं, जैसा कि हम 4.6 वाले वर्जन में कर पा रहे थे। और आईरीज वाला ऑप्शन काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बढ़िया अपडेट है। और साथ ही साथ हमें यहाँ एक रिफ्रेश बटन दिखता है, जिसमें हम क्लिक करके हमारा जो बायोमेट्रिक डिवाइस है उसे रजिस्टर कर सकते हैं फिर से, यानी कि रिफ्रेश कर सकते हैं। नॉर्मली आप यही समझो, अगर आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर से मोर्फो निकाल के आयरिज डिवाइस लगाते हो तो उस टाइम ये बटन काफ़ी अच्छे से काम करेगा। आपको आपको सर्विस पे जाके आरडी सर्विस रीस्टार्ट या स्टॉप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस बटन की मदद से। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है। तो दोस्तों बस यही चार अपडेट्स आपको इसमें देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी अच्छी अपडेट्स हैं और आगे चल के इसमें और भी अपडेट्स आने वाले हैं, उसकी भी जानकारी मैं वीडियो के माध्यम से आपको दे दूंगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो, कुछ सीखने को मिला हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हमारे चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाएं, क्योंकि आप वीडियो तो देख लेते हैं, ना लाइक करते हैं, ना शेयर करते हैं और ना सब्सक्राइब करते हैं। तो मेरा एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि लाइक, शेयर और सब्सक्राइब बिल्कुल करके जाएं। और अगर मन में किसी तरह का कोई सवाल है, कोई सजेशन है तो नीचे कमेंट जरूर करें, हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। फिर से मिलूंगा किसी अदर टॉपिक के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।